Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, वेटनरी की 15 परसेंट all india quota के लिए counseling अभी जल्द ही स्टार्ट होने जा रही है। इसका एक दो दिन के अंदर ही शेड्यूल जारी हो जाएगा। इसकी counseling VCI द्वारा करवाई जाएगी, जिसकी वेबसाइट vci.dadf.gov.in है। इसी पर आपको पूरी अपडेट्स मिलेगी। VCI द्वारा अभी एक नोटिस भी दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि पहले बीवीएससी एंड एएच course के लिए लास्ट डेट 30 सितंबर 21 थी, इसे एक्सटेंड करके 28 फरवरी 22 कर दी गई थी, मगर अभी सिचुएशन को देखते हुए इसकी लास्ट डेट 15 अप्रैल 22 कर दी गई है। कहने का मतलब यह है कि 15 अप्रैल तक बीवीएससी एंड एएच course में admission कंप्लीट हो जाएँगे। अब हम इसका प्रीवियस ईयर का शेड्यूल देखें तो first round के लिए 20 डेज में first round कंप्लीट हो जाता है, second राउंड 15 डेज में और mop up राउंड 10 डेज में कंप्लीट हो जाता है। तो उसी के अकॉर्डिंग अभी एक दो दिन में ही counseling स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि counseling प्रोसेस में एक के डेढ़ महीने का समय लगता है, मगर अभी जो लास्ट डेट इन्होंने दिया है फिफ्टींथ अप्रैल, तो उसमें समय कम है, इसलिए यह है बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि अभी एक दो दिन के अंदर ही ये counseling स्टार्ट होने वाली है। इसमें फर्स्ट और mop up राउंड में फ्रेश registration होता है, second राउंड में कोई registration नहीं होता है। first round की चॉइस के अकॉर्डिंग ही इसमें second राउंड में seat अलॉट होती है। अब मैं आपको इसकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ बता देता हूँ। Category wise expected cut off first round में क्या रह सकती है, second राउंड में क्या रह सकती है, लास्ट राउंड में क्या रह सकती है, तो इसकी मैं आपको यहाँ पर कट ऑफ बता रहा हूँ। यूआर कैटेगरी की first round में 540 कट ऑफ रह सकती है, second राउंड में 535 और लास्ट राउंड में 525 कट ऑफ रह सकती है यूआर कैटेगरी की। ईडब्ल्यूएस की first round में 537, second राउंड में 532 और लास्ट राउंड में 522 रह सकती है। ओबीसी की first round 535, second round 530 और लास्ट राउंड 520 रह सकती है। SC category first round 430, second round 420 और थर्ड राउंड 410 रह सकती है। ST category first round 420, second round 410 और थर्ड राउंड यानी mop up round 390 cut off रह सकती है। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, इससे कम ज्यादा भी जा सकती है, क्योंकि ये सिचुएशन के अकॉर्डिंग भी ये डिपेंड करता है। mop up राउंड में mbbs की क्या कट ऑफ जाती है उस पर भी ये डिपेंड करता है, ayush की क्या कट ऑफ जा रही है उस पर भी डिपेंड करता है, तो ये कम ज्यादा कट ऑफ भी रह सकती है।
तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी वेटनरी counseling के लिए। तो जैसे ही इसका शेड्यूल जारी होगा, इसके बारे में और अपडेट मिलेगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।